नमस्कार दोस्तों, मैं रत्नेश सर आप सभी का Study91 में स्वागत करता हूं। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, जहां भी होंगे मस्त। दोस्तों आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, हमारे एग्जाम में चाहे सी टेट हो या सुपर टेट हो, राष्ट्रीय उद्यानों से दोस्तों हमेशा एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो दोस्तों आज हम पूछेंगे, अब जानेंगे कि आखिर राष्ट्रीय उद्यान होते क्या हैं, कहाँ कहाँ पे हैं ये राष्ट्रीय उद्यान, इनके बारे में दोस्तों वन बाय वन चर्चा होगी। तो आइए दोस्तों सेशन को एक बार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपना सेशन। दोस्तों पहले बात करते हैं, ये आपके दोस्तों Study91 वीडियो और इंडियन पॉलिटी फाउंडेशन का बैच है जो कि प्रारंभ हो चुका है, आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों, दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान, पहले मन में हमारे एक प्रश्न उठता है कि आखिर राष्ट्रीय उद्यान होता क्या है। तो दोस्तों आइए जानते हैं। राष्ट्रीय उद्यान समृद्ध jaiv vividhta वाले ऐसे प्राकृतिक क्षेत्र होते हैं जहां एक या अधिक प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं। जहां पे दोस्तों एक से या अधिक से पारिस्थितिक तंत्र पाए जाएं वो क्या कहलाते हैं, राष्ट्रीय उद्यान कहलाते हैं। जो जैव जैसे कभी बहुत ही विभिन्न प्रकार के जीव जंतु दोस्तों वहाँ पाए जाते हैं, तो वहाँ पे ये होता है दोस्तों। यदि इस क्षेत्र के जीव जंतु और वनस्पतियां भू आकृति एवं जलीय महत्व को के हों तथा जिन्हें संरक्षित करना नितांत आवश्यक हो तो ऐसे क्षेत्र को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कहते हैं। जहाँ पे दोस्तों जीवों को संरक्षित किया जाता हो और वो करना नितांत आवश्यक हो गया है, उनके खतरा है दोस्तों, तो वनस्पतियां हो गए, भू आकृतियां एवं जलीय महत्व को के हों तथा जिन्हें संरक्षित करना नितांत आवश्यक हो तो वो क्या कहलाता है दोस्तों, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कहलाता है। 1972 के अंतर्गत राज्य सरकार राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर सकती थी। 1972 में उन्होंने दोस्तों अंतर्गत उन्होंने राज्य सरकार द्वारा राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर किया दोस्तों। क्या किया आइए जानते हैं दोस्तों। इस क्षेत्र में बस्तियों की यानी कि बसावट और निजी भूस्वामित्व की अनुमति नहीं थी, यानी कि जहाँ पे अब जीव जंतु हो वहाँ पे बस्तियाँ हो दोस्तों और क्या कहते हैं निजी बनावट हो, तो ऐसी जगह पे दोस्तों दिक्कत हो सकती, खतरा हो सकता था जीव जंतुओं का। साथ ही यहाँ पशुचारण तथा काष्ठ ईंधन संग्रहण शिकार जैसी परंपरागत गतिविधियों पर भी प्रतिबंध होता था कि भाई आप ऐसा ना करिए कि आप पशुचारण यहाँ पे खोल दीजिए या काष्ठ ईंधन कर दीजिए, संग्रह शिकार कर सकते हैं, ऐसा कोई नहीं था। सारी चीज़ों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था कि नहीं, सिर्फ जीव जंतुओं का संरक्षण हो। हालांकि विशिष्ट परिस्थितियों में राज्य के मुख्य वन संरक्षक द्वारा अपवाद स्वरूप किसी ऐसी गतिविधियों को अनुमति दी जा सकती थी। स्वतः यहाँ पर पर्यटन की अनुमति होती है। वर्तमान में देश में कुल 106 राष्ट्रीय उद्यान।
दोस्तों यानी कि कभी कभी ऐसी कोई इमरजेंसी आ गई कि हाँ तब आपको जैसे कुछ चीज़ों की आवश्यकता है तब अनुमति दी जाती थी, नहीं तो राष्ट्रीय उद्यान में अनुमति नहीं दी जाती है। बस पर्यटन यानी लोग घूम सकें, देख सकें चीज़ों को, पर्यटन करने की अनुमति बस दोस्तों क्या की जाती थी, प्रदान की जाती थी, ठीक है। और दोस्तों वर्तमान में पॉइंट नोट करने की बात है कि वर्तमान में जो हमारे राष्ट्रीय उद्यान है वो कितने हैं, 106 हैं दोस्तों। कितने हैं, 106 राष्ट्रीय उद्यान हैं दोस्तों, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। प्रश्न इससे बन सकता है कि हमारे देश में वर्तमान में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं, तो वो कितने हैं दोस्तों, 106 हैं। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, इससे प्रश्न बनता है आपका। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। 1936 में लुप्तप्राय बंगाल टाइगर के संरक्षण में। दोस्तों आपसे प्रश्न बन सकता है कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किसके संरक्षण के लिए बनाया गया, तो आप याद रखिएगा बंगाल टाइगर के संरक्षण के लिए यह राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया। यह सबसे पुराना माना जाता है। 1936 में, 1936 में दोस्तों ये होगा, ठीक है। हेली नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया था, हेली नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया था। यह उत्तराखंड के नैनीताल जिले, कहाँ दोस्तों, उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है तथा इसका नाम जिम कॉर्बेट के नाम पर रखा गया था। बाघ परियोजना पहल के अंतर्गत होने वाला यह पहला राष्ट्रीय उद्यान था दोस्तों। तो दोस्तों ये कहाँ पे है, ये उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। कहाँ पे है, उत्तराखंड में है दोस्तों, जो आपका अभी यूपी हो गया है, उत्तराखंड में यानी पर है दोस्तों, नैनीताल जिले में स्थित है यहाँ पे। तो ये याद रखिए कहाँ पे है ये जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, उत्तराखंड नैनीताल जिले में है आपका। दोस्तों ये किसके संरक्षण के लिए, टाइगर के संरक्षण के लिए, बाघ के संरक्षण के लिए ये उद्यान बनाया गया था। तो यही दोस्तों पूछा जाता है कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किसके संरक्षण के लिए बनाया गया था, तो बाघ के संरक्षण के लिए। ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार इससे प्रश्न बना है कि सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान भारत के पश्चिम बंगाल राज्य के दक्षिण भाग में गंगा नदी के सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र में स्थित है। कहाँ पाया जाता है दोस्तों सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान आपका? पश्चिम बंगाल में। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में पाया जाता है दोस्तों। गंगा नदी के सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र में स्थित है, एक राष्ट्रीय उद्यान है, बाघ संरक्षित क्षेत्र एवं बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र है दोस्तों। ये भी क्या है? बाघ संरक्षित क्षेत्र है दोस्तों। क्या है? बाघ संरक्षित क्षेत्र है। यहाँ भी दोस्तों आपके टाइगर का संरक्षण किया जाता है सुंदरवन में दोस्तों, बड़ा घना माना जाता है वहाँ पे दोस्तों। कोलकाता की आपकी राजधानी आप जानते हैं पश्चिम बंगाल है, तो वहाँ पे दोस्तों कोलकाता से कुछ दूर दूरी पर है ये आपका सुंदरवन डेल्टा। तो लोग दोस्तों वहाँ जाते हैं, बताते हैं बड़ी यानी कि बहुत ही ज़्यादा घना जंगल होता है, बहुत ही यानी कि कह सकते हैं आपकी भयानक जंगल, भयानक लगता है, बहुत ही घना जंगल, भयानक जंगल लगता है।
तो वो दोस्तों वहाँ पे घूमने लायक है, आप जाइए कभी, अगर आपको एडवेंचर्स का शौक है तो वो आपका पूरा हो सकता है। बाघ संरक्षित क्षेत्र एवं बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र है। यह क्षेत्र मैंग्रोव के घने जंगलों से घिरा हुआ है। जो मैंग्रोव के जंगल होते हैं उनसे यह घिरा हुआ है, इसलिए ज़्यादा घना लगता है हुआ है। और रॉयल बंगाल टाइगर का सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है दोस्तों, सबसे बड़ा रॉयल जो टाइगर हैं सबसे ज़्यादा वहाँ पे पाए जाते हैं। तो ये चीज़ है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, ये Study91 में आपके कुछ किताबें जो कि आ चुकी हैं, आप सभी ले सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं इनको। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। अब बात करते हैं दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। उत्तर प्रदेश का ये पहला राष्ट्रीय उद्यान है, पहला राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों, मात्र एक राष्ट्रीय उद्यान दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश भारत के लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है दोस्तों। यहाँ पे जनपद में स्थित संरक्षित वन क्षेत्र। यह भारत और नेपाल की सीमाओं से लगे विशाल वन क्षेत्र में फैला हुआ है। ये भी दोस्तों काफी विशाल वन क्षेत्र में फैला हुआ है, क्योंकि यह भारत और नेपाल की सीमा से क्या हुआ है, लगा हुआ है। नेपाल और भारत की सीमा से क्या है, लगा हुआ है दोस्तों, इसलिए यह यह उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा एवं समृद्ध jaiv vividhta वाला क्षेत्र माना जाता है। सबसे बड़ा दोस्तों आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्यान कौन सा है, तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, जो कि नेपाल और <clears throat> भारत की सीमा से लगा हुआ है। यह राष्ट्रीय उद्यान बाघों और बारहसिंगा के लिए विश्व प्रसिद्ध है दोस्तों। ये याद रखिएगा, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में बारहसिंगा, बारहसिंगा और दोस्तों बारहसिंगा आपने देखा होगा, जिसकी बारह सींगें होती हैं, हिरन की ही प्रजाति का होता है दोस्तों, पर उसकी जो सींगें होती हैं वो काफ़ी बारह सींगें होती हैं उसमें। और थोड़ा सा दोस्तों क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा मा, माना जाता है, इस प्रकार से सींगें होती हैं दोस्तों, बारह सींगें होती हैं उसकी। और थोड़ा सा वो हिरन से उसकी हाइट वेट बड़ी होती है, ये होता है। और शेरों के लिए और बाघ दोस्तों, किसके लिए बाघ, जो आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, बाघ और बारहसिंगा दोनों के लिए दोस्तों विश्व प्रसिद्ध है, ये याद रखिएगा। सबसे बड़ा एकदम समृद्ध jaiv vividhta वाला क्षेत्र है, भारत और नेपाल की सीमा से लगा हुआ है और उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित। तो प्रश्न बन सकता है कि कहाँ पे स्थित है, तो लखीमपुर खीरी जनपद में स्थित है, उत्तर प्रदेश में। कहाँ किसके लिए है, बारहसिंगा और बाघ के लिए। कहाँ पे स्थित माना जाता है, भारत और नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ विशाल है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा और समृद्ध jaiv vividhta वाला क्षेत्र है, याद कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, मध्य प्रदेश की बात की जाए दोस्तों तो मध्य प्रदेश में कुल 11 राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? राष्ट्रीय उद्यान की बात की जा रही है तो कुल राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? 11 हैं। कौन से हैं? बागवगढ़ है दोस्तों, फासिल है, कान्हा है, माधव है, पेंच इंदिरा प्रियदर्शनी है दोस्तों, पन्ना है, संजय है, सतपुड़ा है, वन विहार, डायनासोर और कूनो। ये टोटल 11 दोस्तों आपके राष्ट्रीय उद्यान हैं। किसके? मध्य प्रदेश में। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। याद रखिए कौन सा पूछ लेगा आपसे दोस्तों, चार ऑप्शन दे देगा, इनमें से एक ऑप्शन दे दिया, जैसे कि कान्हा कहाँ का है राष्ट्रीय उद्यान, तो ये मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो दोस्तों जैसे चार ऑप्शन दे दिया आपको, पन्ना दे दिया, संजय दे दिया, सतपुड़ा दे दिया, इसी में दे दिया दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। क्या दे दिया? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान दे दिया। अब पूछा कि इनमें से कौन सा मिलत यानी कि सम्मिलित नहीं है, या मध्य प्रदेश में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, तो आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान इसमें नहीं है, क्योंकि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान अभी हमने पढ़ा ये कहाँ है, आपका यूपी में है। कहाँ पे है? यूपी में है दोस्तों। तो इस तरह से आपको मालूम होगा कि हाँ पन्ना है, संजय है, सतपुड़ा है, वन विहार है, डायनासोर कुनो है, बागोगढ़, फासिल, कान्हा, माधव, पेंच है, तब दोस्तों आप आंसर दे पाएंगे। थोड़ा सा एक बार दो बार चीजों को लिखेंगे तो आपको याद हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। जितना लिखेंगे एक दो बार तो चीजें याद हो जाएंगी आपको। नेक्स्ट है दोस्तों, उत्तराखंड में बात करें तो दोस्तों उत्तराखंड में आपके टोटल कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? कुल छह राष्ट्रीय उद्यान हैं। कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं दोस्तों? कुल छह राष्ट्रीय उद्यान हैं। जैसे जिसमें मैंने आपको बताया जिम कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट जो कि बाघों के लिए आपको मैंने अभी बताया, बाघ के लिए दोस्तों जिम कॉर्बेट हो गया, गंगोत्री हो गया, गोविंद पशु विहार भी दोस्तों आपका कहाँ है? उत्तराखंड में है। नंदा देवी दोस्तों ये भी आपका जो वो, वो है राष्ट्रीय उद्यान, ये भी दोस्तों उत्तराखंड में है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान ये भी दोस्तों उत्तराखंड में है। और फूलों की घाटी दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि फूलों की घाटी कहाँ स्थित है राष्ट्रीय उद्यान, तो फूलों की घाटी दोस्तों आपका कहाँ पे है? ये भी उत्तराखंड में ही स्थित है, ठीक है। फूलों की घाटी, नंदा देवी, राजाजी, तीन याद हो गया, जिम कॉर्बेट, गंगोत्री, गोविंद पशु विहार, यानी टोटल छह आपके राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है दोस्तों? उत्तराखंड में है। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है ये आपसे दोस्तों क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, बिहार की बात की जाए तो वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान केवल एक राष्ट्रीय उद्यान आपके बिहार में दोस्तों माना जाता है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है आपका। सिक्किम की बात करें तो यहाँ भी दोस्तों कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा उद्यान? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये आपके कहाँ पे है? ये सिक्किम में केवल एक पाया जाता है कंचनजंगा। और बिहार में भी दोस्तों आपका एक ही है, कौन सा है? वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो दोस्तों ये आपके यूपी टेट की मात्र दो सौ उनचास रुपये में, और हिंदी का इंडिविजुअल बैच नया बैच प्रारंभ हो चुका है। दो सौ उनचास में बुक है दोस्तों आपकी।
बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। अब गुजरात की बात की जाए दोस्तों, गुजरात की बात की जाए तो गुजरात से गिरी राष्ट्रीय उद्यान, पहला क्या है? गिरी राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है हमारा कहाँ पे है? गुजरात में है। मरीन दोस्तों यह राष्ट्रीय उद्यान भी आपका कहाँ पे है? ये गुजरात में माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लैक बक दोस्तों, ब्लैक बक भी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये गुजरात में। वसंदा दोस्तों ये भी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है आपका? ये भी आपका गुजरात में। ये चार राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों जो कि इंपॉर्टेंट है, जिनमें गिर गिर दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में पूछा गया है गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे पाया जाता है। तो गिर राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों गुजरात में पाया जाता है। मरीन भी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पाया जाता है? ये भी गुजरात में पाया जाता है। और वसंदा दोस्तों, वसंदा ये भी गुजरात में। तो गिर और मरीन पूछा गया है, वसंदा भी आ सकता है, ब्लैक बक याद रखिएगा, ये राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में पाए जाते हैं। नेक्स्ट महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में आपके टोटल छह राष्ट्रीय उद्यान पाए जाते हैं, जिनमें कि दोस्तों संजय गांधी बोरावली, आप राष्ट्रीय उद्यान जानते होंगे, संजय गांधी बोरावली दोस्तों ये फेमस है, काफी फेमस है राष्ट्रीय उद्यान ये वहाँ का दोस्तों फेमस है संजय गांधी बोरावली ये राष्ट्रीय उद्यान। पेंच राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये है। और तंदोबा अंधारी, तंदोबा अंधारी दोस्तों ये भी महाराष्ट्र में राष्ट्रीय उद्यान पाया जाता है। चांदोली और गुगामल और नावेंगम नागजीरा, ये आपके छह राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हैं दोस्तों? महाराष्ट्र में है छह राष्ट्रीय उद्यान, जिनमें कि संजय गांधी बोरावली काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न इससे बना है, पूछा जाता है इसको, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों आंध्र प्रदेश। आपके आंध्र प्रदेश में कितने हैं? तीन है राष्ट्रीय उद्यान। कितने हैं राष्ट्रीय उद्यान की बात हो रही है दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं आपके? तीन है। पीपाकोंडा, राजीव गांधी, श्री वेंकटेश्वर। पीपाकोंडा है, राजीव गांधी और श्री वेंकटेश्वर। राजीव गांधी रामेश्वरम राष्ट्रीय उद्यान पूछा गया है कि राजीव गांधी रामेश्वरम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, तो याद रखिएगा ये आंध्र प्रदेश में है। श्री वेंकटेश्वर ये कहाँ पे है? ये भी आपका आंध्र प्रदेश में है दोस्तों, ये पूछा जाता है। और पीपीकोंडा दोस्तों आपको एक बार दो बार चीजों को आप लिखेंगे और जहां आप पढ़ते हैं वहां पे आप चिपका देंगे, तो आप बस एक बार दो बार याद करते जाएंगे कि हाँ भाई पीपाकोंडा है, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान है, श्री वेंकटेश्वर है, कहाँ पे है ये राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका आंध्र प्रदेश में है। तो एक बार दो बार चीजों को पढ़ेंगे आपके दिमाग में बैठ जाएगा। जैसे ही ऑप्शन आएगा तुरंत आप क्लिक करेंगे, अरे यार ये तो हमने पढ़ा था, ये तो जो श्री वेंकटेश्वर है ये तो आंध्र प्रदेश में है, अरे यार ये राजीव गांधी रामेश्वरम ये कहाँ है, ये तो वेंकटेश्वर वहाँ आंध्र प्रदेश में, पीपाकोंडा ये कहाँ, ये आंध्र प्रदेश में। तो ऐसे दोस्तों जब चीजों को आप एक बार दो बार रिवाइज करेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है तमिलनाडु में दोस्तों पांच है आपके राष्ट्रीय उद्यान, जिसमें इंदिरा गांधी अन्नामलाई दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि राष्ट्रीय उद्यानों की बात हो रही है दोस्तों, यानी कि इंदिरा गांधी अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये आपका तमिलनाडु में है। मन्नार की खाड़ी मरीन दोस्तों ये कहाँ पे है? ये तमिलनाडु में है आपके। गोइंडी दोस्तों ये भी तमिलनाडु में है। मधुमलाई दोस्तों, मधुमलाई जो है ये भी आपका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तमिलनाडु में है। और मुकुर्ती, मुकुर्ती तो दोस्तों तमिलनाडु के प्रमुख इंदिरा गांधी अन्नामलाई है, मन्नार की खाड़ी मरीन है, ये प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान माने जाते हैं, जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि ये राष्ट्रीय उद्यान कहाँ मिलते हैं, कहाँ पाए जाते हैं। तो ये राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पाए जाते हैं? आपके तमिलनाडु में पाए जाते हैं दोस्तों, ये याद रखिएगा, कहाँ पाए जाते हैं? तमिलनाडु में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, ये आपके वीडियो ग्राम विकास अधिकारी का नया बैच प्रारंभ हो गया है, आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। अब केरल की बात करें दोस्तों तो केरल में आपके कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? टोटल छह राष्ट्रीय उद्यान हैं, सिक्स राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों केरल में। आपके कितने राष्ट्रीय उद्यानों की बात हो रही है, राष्ट्रीय उद्यान, तो राष्ट्रीय उद्यान की बात हो रही है दोस्तों, तो कुल राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं केरल में? छह, जिनमें साइलेंट वैली दोस्तों बंगाल की शांत घाटी जिसे कहा जाता है, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान, ये बहुत ही बार पूछा गया है, इसको वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिए। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि साइलेंट वैली यानी शांति घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पाया जाता है, तो ये केरल में मिलता है दोस्तों। कहाँ पे? केरल में आपके पाया जाता है। और पेरियार, पेरियार दोस्तों, पेरियार भी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आइन अनाईमुड़ी, अनाईमुड़ी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इराविकुलम हो गया दोस्तों, मथिकेन सोलह और परिम्बुकुलम सोलह दोस्तों, सोलह सोलह यहाँ आए, सोलह यहाँ आए, समझ लीजिएगा सोलह की बात हो रही है तो केरल की बात हो रही है। तो ये आपके छह राष्ट्रीय उद्यान है केरल में, सोलह की बात है। और पेरियार दोस्तों, जो पेरियार है ये भी आपका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है दोस्तों? केरल में ही ये पाया जाता है। पेरियार आपका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? केरल में पाया जाता है। अनाईमुड़ी ये भी कहाँ है? ये भी दोस्तों आपका केरल में। तो ये छह राष्ट्रीय उद्यान प्रमुख हैं जो कि केरल में पाए जाते हैं, जिनमें साइलेंट वैली शांत घाटी जिसे कहा जाता है दोस्तों, साइलेंट वैली शांत घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये काफी प्रमुख है, काफी प्रसिद्ध माना जाता है। कभी आपको समय मिले केरल जाइए आप कभी, तो ये शांत घाटी इसको जरूर देखिए दोस्तों। इस राष्ट्रीय उद्यान में अगर आपको घूमने का मौका मिले तो इसको मौके को मत छूटने दीजिएगा और जाइए और घूमिए, देखिए, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, गोवा की बात करें तो गोवा में केवल एक राष्ट्रीय उद्यान है, महावीर मोल्लेम दोस्तों कहा जाता है राष्ट्रीय उद्यान, जो कि काफी अच्छा माना जाता है ये राष्ट्रीय उद्यान गोवा में। महावीर मोल्लेम दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका गोवा में। और कर्नाटक में बात की जाए तो कर्नाटक में आपके पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं, टोटल पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं। कौन कौन से हैं दोस्तों? अंशी है एक, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? अंशी है। दूसरा दोस्तों कुद्रेमुख है, बांदीपुर है दोस्तों, कौन सा है? बांदीपुर है। और बन्नेरघट्टा है, और दोस्तों नागरहोल है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान पूछा जा सकता है। दोस्तों सीटेट में हमारे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिससे कि जो क्वेश्चन जो हमने बहुत ही कम देखे, बहुत ही कम पढ़े। जैसे आप पूछ लिया महावीर मोल्लम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे, अरे यार महावीर मोल्लम तो पहली बार सुने। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान तुरंत उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी में है, तुरंत याद आ जाएगा। गिरी राष्ट्रीय उद्यान ये याद आ जाएगा। जिम कॉर्बेट कहाँ पे, ये याद आ जाएगा। शांत वैली केरल में है, शांत घाटी केरल में। पर दोस्तों कुछ ऐसे राष्ट्रीय उद्यान हैं जिनके नाम काफी टिपिकल हैं, जैसे नागरहोल हो गया, बांदीपुर हो गया, अंशी हो गया और बनेरघट्टा हो गया। ऐसे पूछ लेगा तब आपको क्या होगा, कर्नाटक में है, तब दोस्तों क्या होगा, आपको मिलान करना जैसे पूछा जाता है। कई बार राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है मिलान करने के लिए दे दिया गया, क्या किया गया है, मिलान करने के लिए दे दिया गया है कि मिलान करिए। तो दोस्तों कम से कम अगर दो तीन राष्ट्रीय उद्यान, चार राष्ट्रीय उद्यान, दस राष्ट्रीय उद्यान आपको नहीं मालूम होंगे तो आप मिलान ही नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको चीज़ों को जानना बहुत आवश्यक है, जिससे आप क्या करें, मिलान कर सकें कि आपको मालूम है भाई कर्नाटक में पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं, जो अंशी है, बादीपुर है, बन्नेरघट्टा है, नागरहोल है और कुद्रेमुख है। ये आपके राष्ट्रीय उद्यान हैं, क्या कहते हैं, कर्नाटक के, कर्नाटक के पांच हैं। तो ये आपको पता होगा तभी आप मिलान कर पाएंगे, सही और गलत मिलान कर पाएंगे, नहीं तो आप नहीं कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो कुछ की जानकारी आपको होना बहुत ही आवश्यक है। जैसे अब अंडमान और निकोबार के छह राष्ट्रीय उद्यान हैं, कितने? छह राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। राष्ट्रीय उद्यान की बात चल रही है, राष्ट्रीय उद्यान की चर्चा चल रही है। कितने हैं? छह राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। जैसे कि सबसे ज्यादा जिसमें कि महात्मा गांधी मरीन दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान, ये पूछा गया है कि महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो ये अंडमान और निकोबार में है। माउंट हेरियट दोस्तों, माउंट हेरियट भी इंपॉर्टेंट है, ये भी राष्ट्रीय उद्यान पूछा गया है आपका। रानी झांसी मरीन, ये भी राष्ट्रीय उद्यान पूछा गया है। और सैंडल पीक ये, और गोलथिया बे और कैंपबेल बे, ये भी राष्ट्रीय उद्यान आपके कहाँ है दोस्तों, अंडमान और निकोबार में ये राष्ट्रीय उद्यान होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये है, अगर आप दोस्तों आपको पता चलता होगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो अगर आप सीटेट का प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे रोज, अगर आप सीटेट का practice set previous years question लगा रहे हैं दोस्तों, तो आपको पता चल रहा होगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं सीटेट में।
दोस्तों 2022 और 23 से थोड़ा सा पैटर्न उसने अपना चेंज किया है। तो वो चीज़ें हैं कि सारी चीज़ों की जानकारी हमें होनी चाहिए, राष्ट्रीय उद्यानों की जानकारी होनी चाहिए हमें दोस्तों, पूरे क्या कहते हैं वन्य जीव संरक्षण है, वो है, उद्यान है दोस्तों, उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। और भी चीज़ें हैं जो कि पर्यावरण से संबंधित हैं, पर्यावरण आंदोलन कौन-कौन से हैं, पर्यावरण से संबंधित व्यक्ति कौन-कौन है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों हमें जानकारी होनी चाहिए। कौन सी नदी कहाँ से निकलती है, कहाँ जाके सम्मिलित होती है और किस नदी किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, इन सभी चीज़ों के बारे में, कौन सी जनजातियाँ हैं, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों हमें मालूम होना चाहिए। आवास के बारे में हमें मालूम होना चाहिए, पक्षियों के बारे में, पशु के बारे में, इन सभी चीज़ों के बारे में नॉलेज पूछा जाता है एग्जाम में। इस बार पक्षी और पशु से तो क्वेश्चन नहीं बना था, पर सलाद से क्वेश्चन थोड़ा सा आया था दोस्तों। किससे? सलाद से क्वेश्चन थोड़ा बहुत पूछा गया था। तो इसलिए दोस्तों ये टिपिकल ऐसे ही आया था, राष्ट्रीय उद्यान से का दो क्वेश्चन आया था, इसलिए याद रखिएगा, जानना बहुत ही जरूरी है, आपको आवश्यक है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, ये हिंदी इंडिविजुअल का आपका नया बैच प्रारंभ हो गया है दोस्तों। हिंदी इंडिविजुअल का नया बैच प्रारंभ है मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं, नागालैंड की बात करें दोस्तों, तो नागालैंड में केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान है आपका, कौन सा है? इंटांकी दोस्तों। कौन सा है? इंटांकी राष्ट्रीय उद्यान है आपका नागालैंड में। और मणिपुर में आपके दो दोस्तों माने जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, केबुल लामजाऊ और सिरोही। सिरोही पूछा गया है कि बताइए सिरोही राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है, तो सिरोही राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पे है दोस्तों? मणिपुर में स्थित है। और नागालैंड में केवल एक है इटांकी राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा है? इटांकी है। और केबुल और लामजाऊ सिरोही ये आपके कहाँ के हैं? मणिपुर के राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट है, अब मिजोरम की बात करें तो फांग गुपुई ब्लू माउंटेन दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है। फांग, फांग गुपुई ब्लू माउंटेन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये राष्ट्रीय उद्यान आपका दोस्तों ये मिजोरम में है। राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? मिजोरम है। अमुरलेन, दो केवल मिजोरम में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? दो राष्ट्रीय उद्यान माने गए। पश्चिम बंगाल में आपके छह राष्ट्रीय उद्यान, जिनमें मैंने अभी आपको बताया सुंदरवन, पश्चिम बंगाल में आपका सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि किसके संरक्षण के लिए? बाघ के संरक्षण के लिए दोस्तों। सुंदरवन काफी घना जंगल है और मैंने आपको बताया ये सुंदरवन बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दापारा दोस्तों हो गया सिंह, और याद रखिएगा पश्चिम बंगाल सुंदरवन तो आया तुरंत मार देंगे, पर अगर पूछ लिया कि बताइए जल्दापारा कहाँ का है, पूछ लिया सिंह लीला कहाँ का राष्ट्रीय उद्यान है, बुक्शा कहाँ का राष्ट्रीय उद्यान, बुक्शा दोस्तों पूछा गया है, बुक्शा पूछा गया है कि बताइए बुक्शा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ का है, देख लीजिएगा प्रीवियस। गुरुमारा, गुरुमारा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ का है, नेवरी वैली, नेवारा वैली दोस्तों, नेवारा वैली ये राष्ट्रीय उद्यान कहाँ का है, ये आपका कहाँ का है, ये दो सभी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ के हैं, पश्चिम बंगाल के हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है पश्चिम बंगाल में दोस्तों ये कितने हैं, जो छह, छह में आप याद रखिएगा सुंदरवन हो गया, जलादपारा हो गया और नेवरा वैली दोस्तों, नेवरा वैली भी आपसे एग्जाम पूछा, और बुक्शा, बुक्शा आपके एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। और मिजोरम में कितना है, केवल मुरलेन है, ठीक है। तो इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये पश्चिम बंगाल वाला आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए ये दोस्तों आपकी स्टडी एक्टिव ई बुक्स है nitin sir के द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और शेयर करिएगा। दोस्तों ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले क्लास में फिर से मुलाकात होगी इसी समय पे, तो आप लोग इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिएगा, कोई दिक्कत परेशानी कमेंट करिएगा। आज के लिए इतना ही, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम और जय हिंद दोस्तों।